Hello everyone and welcome to my channel. आज की इस वीडियो में हम जानेंगे difference between sale and agreement to sell. ये दोनों जो sale है एंड agreement to sell है, ये सुनने में बहुत सिमिलर लगते हैं। हमें लगता है sale ही तो हो रहा, हो रहा है, लेकिन ये ऐसा नहीं है। इसमें ज़मीन आसमान का अंतर है। और ये जो sale and agreement to sell है, ये sales of goods act में डिफाइन किया गया है और इसमें बहुत ही कंफ्यूजन हो जाता है। जब भी हम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो हम इसको बहुत आसानी तरीके से जानते हैं इन दोनों में बेसिक Difference क्या है। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ Like, Share और Subscribe कर जरूर करें। चलिए अब हम एग्जाम्पल से देखते हैं sale क्या होता है और agreement to sell क्या होता है। मैं आपको बेसिकली बता देता हूँ। जैसे आप कोई भी शॉप पर जाते हैं तो आप क्या करते हैं, उन्हें पैसे देते हैं और वो रिटर्न में आपको गुड्स देते हैं जो आपको चाहिए। अब जैसे आप किसी शॉप पर गए, अगर आपको आटा चाहिए तो आपने क्या है, पैसे दिए और आटे वाले भैया ने आटा दिया, तो उसे हम क्या बोलेंगे, sale बोलेंगे। ये ज़रूरी नहीं है ये आटे पर ही अप्लाई हो, ये हर एक गुड्स पे अप्लाई होता है। अगर आप पेन खरीद रहे हैं, गाड़ी खरीद रहे हैं, ये हर एक चीज़ पर अप्लाई होता है, तो उसे हम sale बोलेंगे। तो अब एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे ये ए है और इसकी ये शॉप है और इसकी ये जूस की दुकान है। उधर तभी बी आया कि हाँ भाई बहुत गर्मी का समय है, तो बी को क्या चाहिए, जूस चाहिए। तो बी ने क्या करा, ए को पैसे दिए कि ये लीजिए मनी, और ए ने बी को क्या दिया, जूस दे दिया। तो इस जो ट्रांजैक्शन है उसे क्या कहेंगे हम, sale बोलेंगे। अब ये तो हो गया बहुत ही बेसिक सा। अब दूसरा एग्जांपल देख लेते हैं। जैसे ए जो है उसकी दुकान है टीवी की। अब बी को भैया टीवी चाहिए, तो बी क्या है, शॉप पर गया और ए से बोला कि साहब मेरे को टीवी चाहिए। तो बी ने ए को पैसे दिए, मनी दिया। ए ने रिटर्न में क्या दिया बी को, ए ने टीवी दिया। टीवी के साथ उसका बिल भी दिया, इस ये लो बिल, एक साल की गारंटी है, कोई कुछ भी ख़राब हुआ तो आप वापस कर लीजिएगा या फिर नया दे देंगे हम, रिफंड कर देंगे। तो इस जो ट्रांजैक्शन को क्या कहेंगे, इसे हम sale बोलेंगे। तो पहले जो टीवी था वो ए के पास था, लेकिन अब उसकी ownership कहाँ ट्रांसफ़र हो गई, बी को हो गई, तो उसे हम sale कहेंगे। अब ऐसे ही agreement to sell क्या होता है, चलिए अब agreement to sell का देख लेते हैं। ए जो है ये शॉपकीपर है, इसके पास समझ लीजिए ये राइस के बहुत सारे बोरे हैं। अब क्या है, बी आया, बी ने बोला कि भैया मे-, मेरे इधर तो शादी है, मुझे तो ना तीस बोरे चाहिए। कौन सी तारीख को, मेरे को चाहिए दो फेब को चाहिए मेरे को, दो फरवरी को चाहिए, तीस बोरे चाहिए। तो एक क्या है, इनके बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ। तो इन्हें बोला हाँ जी हाँ हम आपको तीस बोरे दे देंगे, तो आप ऐसा करिए अभी दो हज़ार रुपये दे दीजिए। और इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट करके एक टोकन मनी ले लिया और जैसी वो डेट आई future date, तो उसको जितने भी राइस के बोरे थे वो बी को ट्रांसफ़र कर दिए। तो इसे क्या कहेंगे, agreement to sell कहेंगे। इसमें क्या है, sale तो हुई लेकिन क्या हुई, future date को हुई, मतलब तभी नहीं दे दिया गया गिफ्ट गुड्स, तभी गुड्स नहीं दिए गए। ऐसे ही हम दूसरा एग्जांपल देखें, अगर हम किसी शोरूम पर जाते हैं कार के, कार का शोरूम पे गए, तो हमें ना पहले तो हम गाड़ियाँ ही देखते हैं कि अच्छा हम कौन सी गाड़ी पसंद करें, बाद में एक पसंद भी आती है। तो जब पसंद आती है तो हम क्या कहते हैं शोरूम को कि हाँ जी हमें ये वाली गाड़ी पसंद आई है, तो अब इसकी फॉर्मेलिटीज़ कर लेते हैं। तो कभी कभार क्या होता है, वो सोचते हैं ग्राहक चला ना जाए, तो वो थोड़ा सा ना एक कॉन्ट्रैक्ट सा करा लेते हैं, एक टोकन बोलते हैं आपसे, आप ना पाँच दस हज़ार दे दीजिए, एक लाख दे दीजिए, हम टोकन मनी ले लेते हैं और फिर गाड़ी आपको एक साल बाद मिल जाएगी। आजकल वेटिंग इतनी लंबी है कि एक साल बाद मिल रही है या आपको दो महीने बाद मिल जाएगी। तो इस जो ट्रांजैक्शन होती है future date वाली को, उसे हम क्या कहेंगे, agreement to sell. इसमें तुरंत ही ट्रांसफ़र नहीं होता, कुछ टाइम लगता है। अब चलिए हम देख लेते हैं Difference sale और agreement to sell में क्या Difference है। जो sale होता है इसमें buyer become owner of the good. पहले कौन होता है, सेलर के पास वो गुड होता है, लेकिन जैसे ही बायर परचेज कर लेता है वो गुड, तो वो एकदम से ओनर बन जाता है उस गुड्स का। agreement to sell में क्या होता है, इट्स सिंपली अ कॉन्ट्रैक्ट, ये बस एक कॉन्ट्रैक्ट होता है। There is no conveyance of the property. जो प्रॉपर्टी होती है वो सेलर के पास ही रहती है, वो अभी ट्रांसफर नहीं होती। फिर सेकंड पॉइंट देख लेते हैं, risk of losses passes to buyer. अब जैसे ही हमने वो गुड्स खरीद लिया, चाहे वो मोबाइल खरीद लिया हो हमने, और हम दुकान से निकलते ही हमारा किसी ने चोरी कर लिया हो या फिर हमारे हाथ से गिर गया हो और वो टूट गया हो, तो जो भी रिस्क है लॉस का वो किसके ऊपर ट्रांसफ़र हो जाता है, बायर के ऊपर। लेकिन agreement to sell में क्या होता है, सेलर के पास ही जैसे प्रॉपर्टी रहती है, seller remain the owner of the goods and take all the risk. तो क्या है, अगर उसकी शॉप से कुछ चोरी होगा तो उसके लिए हम थोड़ी ना पे करेंगे, वो भैया तुमसे टूटा है, तुमसे खोया है, तो हम थोड़ी ना उसके लिए पे करेंगे। तो सेलर के पास ही सारा रिस्क होता है। नेक्स्ट पॉइंट, थर्ड पॉइंट देख लेते हैं, the property passes to buyer immediately. जैसी बायर ने पैसे दिए वो एकदम से आपकी हो जाएगी।
और agreement to sell में क्या होता है, the property is transfer to buyer on a future date. ये तभी ट्रांसफर नहीं होती है, ये future date को होती है। नेक्स्ट पॉइंट है seller is entitled to sue. अब क्या है, जो गुड्स है वो बायर ने तो खरीद लिया और वो ओनर हो गया, तो सेलर के पास एक राइट होता है, वो कोर्ट में जा करके सू कर सकता है कि देखिए इन्होंने हमें पैसे, पूरे पैसे नहीं दिए या जो भी केस है वैसे। अब agreement to sell में क्या होता है, seller is entitled to damages. अब क्या होता है, जो प्रॉपर्टी होती है वो सेलर के पास ही होती है, तो वो इंटाइटल कर सकता है डैमेजेस कि देखिए आपने ये प्रॉपर्टी खरीदी नहीं या ये गुड्स खरीदा नहीं है, तो क्या है मैंने इसको इतनी जगह में रखा मैं और मेरा टाइम वेस्ट हुआ, तो उसके ये सब वो डैमेजेस ले सकता है। और sale में क्या होता है, buyer acquire jus in rem. Jus in rem का मतलब होता है राइट अगेंस्ट द वर्ल्ड. और इसमें क्या होता है, buyer only has jus in personam, इसका मतलब होता है राइट अगेंस्ट पर्सन। तो आई होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा और आपको इजीली समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो इजी लगा और समझ में आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को Like, Share और Subscribe जरूर।